हेलो फ्रेंड्स, हमारे channel what The Film में आपका स्वागत है। आर्या और एम्पायर जैसे धमाकेदार सीरीज के बाद हॉटस्टार एक बार फिर एक धांसू वेब सीरीज लेकर आया है, Human. इसका ट्रेलर देखकर ही फैंस बेसब्री से इस सीरीज के आने का इंतजार कर रहे थे। आज ये सीरीज हॉटस्टार पर रिलीज हो गई है। इसके 10 एपिसोड्स हैं और सब एपिसोड्स की लेंथ 40 से 55 मिनट के बीच की है। इस सीरीज के डायरेक्टर हैं विपुल अमृतलाल शाह। ये सीरीज हिंदी, मलयालम, तेलुगु, बंगाली, मराठी, कन्नड़, तमिल लैंग्वेजेस में भी अवेलेबल है। Human एक medical thriller drama web series है। इस सीरीज के बारे में और कुछ बताने से पहले मैं ये बताना चाहती हूँ कि ये सीरीज आप लोग बच्चों के साथ ना देखें। सो, दोस्तों, कहानी का प्लॉट कुछ ऐसा है कि इस वेब सीरीज में दो डॉक्टर्स हैं, गौरीनाथ और सायरा सबरवाल। कहानी की शुरुआत में ही दिखाया गया है कि गरीब लोगों पे एक drug S ninety three R नाम का एक इंजेक्शन ट्रायल किया जा रहा है। फार्मा कंपनी के हेड मोहन वैद और उनके बेटे अशोक वैद ये जानते हैं कि ये दवाई यूरोप में बैन है, लेकिन कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन बनाने की कोशिश में उन्हें जो घाटा हुआ उसके बाद वह इसे सुपर मेडिसिन बनाना चाहते हैं। कहानी तब उलझती है जब एक लड़का मंगू, जिसका कैरेक्टर विशाल जेठवा ने किया है, अपने माता-पिता को एक दवा की टेस्टिंग के लिए मनाता है। उसका मानना है कि इससे मिलने वाले पैसे से उन्हें गरीबी से बाहर निकलने में मदद मिलेगी। मामला तब उलझ जाता है जब उसकी मां पर दवा का रिएक्शन होता है और मौत हो जाती है। बहुत से लोग पैसा कमाने के चक्कर में इस ट्रायल के चक्कर में पड़ जाते हैं, लेकिन लास्ट में पता चलता है कि ये इंजेक्शन नहीं जहर है। इसी दौरान मंथन हॉस्पिटल में एक नई डॉक्टर सायरा सबरवाल, जिनका किरदार Kirti kulhari ने किया है, वो हॉस्पिटल ज्वाइन करती है और उन्हें भी इस केस के बारे में तब पता चलता है जब उनके पिता के पास आई एक पेशेंट जिसका हस्बैंड उस ट्रायल में मर जाता है और वो इस मामले की जांच पड़ताल शुरू कर देती हैं। इसके साथ साथ सीरीज में एक और सब प्लॉट चल रहा है जहां न्यूरो रिलेटेड एक और दवा का ट्रायल हो रहा है दस लड़कियों पर। उन लड़कियों को बंधक बना के रखा गया है। ऐसे ही बहुत सारे उलझे सवालों के जवाब आपको इस सीरीज में देखने को मिलेंगे कि अब उस इंजेक्शन से लोगों को जो नुकसान हुआ उसको कैसे ठीक किया जाएगा, उस इंजेक्शन के प्रभाव को कैसे कम किया जाएगा, क्या डॉक्टर सायरा सबरवाल इसके पीछे के मास्टरमाइंड का पर्दाफाश कर पाएगी या वो खुद इसका विक्टिम हो जाएगी। सीरीज में सस्पेंस कूट कूट के भरा गया है जो आपको सीरीज से आखिर तक बांध कर रखेगा। सीरीज की स्क्रिप्ट इतनी कमाल की है कि आपको जगह जगह पर काफी सरप्राइज कर देगी। एक लाइन में कहूँ तो नए साल में Disney plus hotstar का ये थ्रिलर एकदम धमाकेदार है जिसे आप आज ही देख सकते हैं। बात करें परफॉर्मेंसेस की तो सब एक्टर्स ने शानदार प्रदर्शन किया है। Shefali shah कई जगहों पे आंखों से ही सब कुछ कह जाती हैं, जबकि Kirti kulhari उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनका डायलॉग डिलीवरी बहुत अच्छा है।
Seema biswas मेन कैरेक्टर में ना होते हुए भी असर छोड़ती हैं। विशाल जेठवा, जिन्हें आप मर्दानी टू में भी देख चुके हैं, उन्होंने स्लम बॉय का कैरेक्टर बहुत ही ब्रिलियंटली निभाया है और वो इस रोल में अच्छे भी लग रहे हैं। उन्होंने भोपाली एक्सेंट बहुत अच्छे से पकड़ा है। बात करें इस सीरीज के ड्रॉबैक्स की तो फोर्थ एपिसोड के बाद ये बहुत ही स्लो हो जाता है और एंड तक आते आते और ही स्लो हो जाता है। मैं इस सीरीज को दूंगी पाँच में से तीन स्टार। अगर आप लोग कुछ अच्छा देखना चाहते हैं तो ये सीरीज बेस्ट चॉइस है। आशा करते हैं आपको ये रिव्यू अच्छा लगा होगा। और रिव्यूज और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.